Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग 37 और 38 नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे exercise 3b का। अगर आपको प्रीवियस किसी भी क्वेश्चन में डाउट है या किसी एक्सरसाइज अगले वाले एक्सरसाइज का वीडियो चाहिए तो सिंपली आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ All Videos of Chapter 3 के नाम से लिंक दिया रहेगा, उसमें आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इन दोनों क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है मैं आपको कॉपी में इजी मेथड में समझा देता हूँ। तो देखो ये हमारा क्वेश्चन है जिसमें हमको x to the power eight minus में वन दिया हुआ है। तो जैसा अभी आपने थर्टी फोर, थर्टी फाइव और थर्टी सिक्स बनाया था, तो यहाँ पर पहले तो वही चीज़ देखो कि क्या वो वाला फॉर्मूला यहाँ पर हम लोग अप्लाई कर सकते हैं क्या, कुछ एक्स्ट्रा ऐड करके अपन a square plus b square plus two a b या माइनस टू ए बी बना सकते हैं क्या? तो बिल्कुल नहीं, यहाँ पर एकदम केवल दो ही टर्म दिया हुआ है, इसको अपन उस टाइप से नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, जो दूसरा फॉर्मूला है हमारा a square minus b square, उसमें क्या इसको पुट कर सकते हैं कि नहीं ये देखेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पर वो फॉर्मूला वर्क करेगा, क्योंकि ये देखो मेरा वन है तो इसको मैं वन का स्क्वायर कर सकता हूँ। उसी तरीके से एट के पावर में, सॉरी एक्स के पावर में जो एट है उसको भी मैं ए का स्क्वायर बना सकता हूँ। कैसे बनाऊंगा वो देखो आप यहाँ पर एक्स के पावर में एट है तो इसको अपन क्या कर सकते हैं, एक्स के पावर में फोर और पूरे के पावर में टू कर सकते हैं, क्योंकि फोर टू जो हमारा एट ही होगा, जब ब्रैकेट हटाएंगे तो फोर और टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा। जैसे मैंने आपको पिछले वाले एक्सरसाइज में यानी सॉरी पिछले वाले वीडियो में जो फॉर्मूला बनाया था ए के पावर में एम और टोटल के पावर में एन अगर रहता है तो ब्रैकेट हटने के बाद एम मल्टीप्लाई एन हो जाता है, याद आ गया होगा आपको। उसके बाद ये जो वन है इसको मैं वन का स्क्वायर कर देता हूँ, तो ये देखो मेरा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो गया ना, तो ये मेरा फॉर्मूला वर्क करेगा ये वाला, ए का स्क्वायर माइनस बी का square equal to a plus b और ए माइनस बी। बस वही फॉर्मूला में यहाँ पर आपको पुट कर देना है। तो ए के जगह में हमारे पास x to the power four है, ये ध्यान रखना, प्लस में बी यानी कि वन हो गया, और फिर ए माइनस बी यानी कि वही x to the power four minus में बी यानी कि फिर से वन हो गया। तो क्या इतना में हमारा काम हो जाएगा क्या, क्या इतना कंप्लीट हो गया? तो नहीं, यहाँ पर हमारे पास फिर से देखो एक्स पावर फोर माइनस में वन आ रहा है, तो इसको भी मैं फिर से वही स्क्वायर बना सकता हूँ, ए का स्क्वायर, और इसको भी मैं बी का स्क्वायर बना सकता हूँ। तो फिर वही काम आपको करना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। देखो यहाँ पर मेरे पास x to the power four है प्लस में वन है, ठीक है। इधर हमारे पास ये क्या बन जाएगा, x to the power two और पूरे के पावर में टू हो जाएगा, तो टू टू जब फोर हो गया, और फिर ये माइनस वन को फिर से वही मैं माइनस वन का स्क्वायर कर सकता हूँ, तो फिर मेरा ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बन गया, तो ये हो जाएगा मेरा x to the power four plus में वन, इधर हमारे पास हो जाएगा ये ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो ए की जगह में मैं क्या करूँगा, इस बार एक्स का स्क्वायर लिखूंगा, ठीक है, क्योंकि ये देखो पूरा का स्क्वायर है ना, तो इस बार ए का स्क्वायर हमारा ये ए होगा और ये मेरा बी होगा, तो ए के जगह में एक्स का स्क्वायर आएगा मेरा, ठीक है, और प्लस बी यानी कि प्लस वन और ए माइनस बी यानी कि वही एक्स का स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा। अब ये कंप्लीट हो गया? तो बिल्कुल नहीं, अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि फिर से देखो मेरा एक्स स्क्वायर आ गया ना, तो हम लोग फिर से वही ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, क्योंकि इसको मैं क्या कर सकता हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर लिख सकता हूँ ना, तो बस हमारा फॉर्मूला फिर से बन जाएगा। बाकी आप डायरेक्ट मत लिखना, जैसे मैंने यहाँ पर एक लाइन आगे बढ़ा करके लिखा था ना, वैसे आप यहाँ पर लिखना, इसको पूरा उतारना, इसको एक्स स्क्वायर उतारना, फिर माइनस वन का स्क्वायर उतार देना। मैं टाइम बचाने के लिए डायरेक्ट यहाँ पर स्क्वायर लगा दिया हूँ, तो अब मेरा इधर वाला तो उतर जाएगा सेम टू सेम, क्योंकि प्लस है तो प्लस का कोई फॉर्मूला नहीं बनता है, तो एक्स के पावर में फोर प्लस वन उतर गया, उसी तरीके से एक्स स्क्वायर प्लस वन उतर गया, ये मेरा माइनस वाला फॉर्मूला बन जाएगा।
अब ये हो गया मेरा ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर। तो ए प्लस बी, ए की जगह हम इस बार अपन एक्स ले लेंगे क्योंकि स्क्वायर जो है वो फॉर्मूला वाला है, ए की जगह में हम लोग का अब एक्स आ रहा है, ठीक है। तो एक्स प्लस में वन हो जाएगा और एक्स माइनस में वन हो जाएगा, इस तरीके से। अब ये मेरे इसके आगे नहीं बन रहा है क्योंकि अब माइनस में हमारा स्क्वायर नहीं है, तो यही क्या होगा इसका फाइनल आंसर। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। जितने बार ये आपका गुणनखंड होते जाए, फैक्टराइज होते जाए, उतनी बार आपको फैक्टराइज करते चले जाना है, ठीक है, जब तक ये लास्ट में ना पहुंच जाए, ठीक। केवल एक बार करके छोड़ दोगे ना तो आपको नंबर तो मिलेगा, अगर तीन नंबर करेगा तो एक नंबर मिलेगा, तो ऐसा गलती मत करना क्योंकि जानते हो सॉल्व करना तो क्यों छोड़ोगे भाई। चलो थर्टी सेवन हो गया, जल्दी से जो अगला क्वेश्चन है थर्टी एट का उसे सॉल्व करते हैं। तो देखो ये हमारा थर्टी एट्थ नंबर का क्वेश्चन है, ये भी सेम टू सेम उसी तरीके से बनने वाला है क्योंकि जैसे यहाँ पर हमारे पास कोई फॉर्मूला दूसरा वर्क नहीं कर रहा था, यहाँ भी कुछ नहीं कर रहा, लेकिन हमारा A square minus B square बन सकता है। तो हम लोग वही काम करेंगे। सिक्सटीन जो होता है वो फोर का स्क्वायर होता है, तो फोर कर लो और एक्स का स्क्वायर लिख लो क्योंकि टोटल में पावर में फोर है और वो टोटल का स्क्वायर यहाँ पर कर दो। तो देखो फोर फोर जब मेरा सिक्सटीन हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर और टू का जब मल्टीप्लाई होगा तो x to the power four आ जाएगा, इतना ठीक है। यानी हम लोग इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। इससे ये मेरा ए का स्क्वायर बन गया, माइनस में बी का स्क्वायर दिया ही हुआ है, वन दिया हुआ है, यानी कि वन का स्क्वायर दिया हुआ है, ये समझ लेना आप। तो अब ये क्या बन गया मेरा A square minus B square. तो बस वही फॉर्मूला लिख लेना एक बार, मैं डायरेक्ट अब चूंकि एक बार फॉर्मूला लिख चुका हूँ तो नहीं आप टाइम पास नहीं करता हूँ, जल्दी से इसको सॉल्व कर लेता हूँ। ये मेरा हो जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो ए के जगह में हमारे पास फोर एक्स का स्क्वायर है, जो अंदर में है वो पूरा ए का वैल्यू है, तो फोर एक्स का स्क्वायर हो गया ए के जगह में, प्लस में बी यानी कि प्लस का वन, फिर वही ए माइनस बी हो जाएगा तो फोर एक्स का स्क्वायर और फिर ये हो जाएगा मेरा माइनस में वन। अब देखो मेरा सॉल्व हो रहा है क्या माइनस वाला, क्योंकि प्लस वाला तो कोई फॉर्मूला होता नहीं है। तो बिल्कुल यहाँ पर देखो टू एक्स स्क्वायर है ना, यानी कि ये हमारा फोर एक्स स्क्वायर है, तो इसको मैं टू एक्स स्क्वायर बना सकता हूँ, टोटल कंप्लीट कर दूंगा तो, क्योंकि फोर जो है वो टू का स्क्वायर होता है, यानी कि एक बार ये और फॉर्मूला में लग सकता है। कैसे लगेगा वो देखो आप, four x square plus one जो है उसको तो उतार लो, इधर हमारे पास जो है ना, पहले तो एक बार इसको ब्रैक बड़े वाले ब्रैकेट में लगा लो आप, ये जो मेरा होगा फोर वो क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा और इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा और एक्स स्क्वायर जो हमको दिया हुआ है वो आ जाएगा, सिंपल। लेकिन इससे फ़ायदा क्या हुआ कि ये मेरा पूरा पूरा ए का स्क्वायर बन गया। उसी तरीके से जो वन है उसको आप वन का स्क्वायर बना दो, तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर फिर से बन गया हमारा। फिर से इसको सॉल्व कर दो, इधर वाला को तो बस उतारते जाना है और कुछ नहीं करना। इधर हमारे पास हो जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ए के जगह में इस बार हमारे पास टू एक्स है, तो टू एक्स प्लस वन और टू एक्स माइनस वन। अब ये बन रहेगा, पिछले बार तो तीन बार बना था, इस बार लेकिन दो ही बार में आ गया, क्योंकि ये हमारा अब यहाँ पर स्क्वायर बचा ही नहीं है, तो अब हम लोग इसको कुछ और ज़्यादा गुणनखंड यानी फैक्टराइज अब नहीं कर सकते, तो बस इसमें ही आप फाइनल आंसर कर दो। देखा कितना सिंपल था, थर्टी सेवन बन जाएगा तो थर्टी एट आसानी से बन जाएगा, कुछ अलग नहीं है दोनों में। आई होप आपको दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर जो बचे हुए दो क्वेश्चन है ना उनको भी मैं आपको एकदम सिंपल मेथड में समझा दूंगा। दोनों वीडियो का लिंक आपके सामने मिल गया होगा, अभी तक आपके सामने में दो विंडो ओपन हो गए होंगे। राइट वाले में क्लिक करोगे तो आपको नेक्स्ट वाला वीडियो मिलेगा थर्टी नाइन नंबर वाले क्वेश्चन का, और लेफ्ट वाले विंडो में क्लिक करोगे तो इस चैप्टर के आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। Thank you for watching.